हेलो दोस्तों, मैं हूं ऋषिकेश और आप देख रहे हैं Sports Kop. और आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं Pakistan Super League के मुकाबले की, जो कि खेला जाएगा Karachi Kings versus Multan Sultans के बीच में कराची के नेशनल स्टेडियम के अंदर 3 मार्च को रात के 7:30 बजे से। और इस मुकाबले का लाइव टेलीकास्ट होने वाला है Fancode पर। कराची की पिच काफी अच्छी है बल्लेबाजी करने के लिए, थोड़ा यहाँ पे स्पिनर्स को हेल्प मिल रही है, लेकिन फिर भी मैं तो यही कहूंगा कि बल्लेबाजी करना आसान ही होने वाला है। टीमें टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करना चाहेंगी। सबसे पहले आपसे बात करता हूं Karachi Kings के बारे में। तो कराची ने केवल अपने 5 में से 2 ही मुकाबले जीते हैं और अब इस टीम को जीतना शुरू करना पड़ेगा। टीम ने लगातार 2 मुकाबले जीत लिए थे बीच में पहला मुकाबला हारने के बाद, पर फिर लगातार ये टीम अपने 2 मुकाबले हार भी चुकी है। अब इस टीम को अगर मैं देखता हूं ना पेपर के ऊपर, तो मुझे इतनी कमजोर भी नहीं लगती ये टीम बल्लेबाजी में। जेम्स विंस काफी अच्छा खेले पिछले मुकाबले के अंदर, फिर एक बार वो नंबर 3 पे इस टीम के बहुत ही बड़े प्लेयर होंगे। टिम साइफर्ट का फॉर्म काफी खराब है, लेकिन मेरे हिसाब से काफी अच्छे T20 format के प्लेयर हैं। देखने वाली बात होगी इस मुकाबले में वो क्या करेंगे। लेकिन कप्तान शान मसूद ने मुझे बहुत ही ज्यादा डिसअपॉइंट किया है। मुझे शान मसूद से काफी उम्मीदें हैं और कराची को अच्छा करना है ना, उनको कप्तानी पारी खेलनी पड़ेगी। और मिडिल ऑर्डर के अंदर कायरन पोलार्ड ने भी काफी अच्छा काम किया है, तो मेरे हिसाब से पोलार्ड के ऊपर फिर एक बार ये जो टीम है ना रिलाई करने वाली है। तो बैटिंग में ऐसा नहीं है कि आपके पास नाम अच्छे नहीं है, पर इस टीम को थोड़े बड़े रन बनाने पड़ेंगे। 160-65 से कुछ नहीं होने वाला, कम से कम 180 रन तो मारने पड़ेंगे इस टीम को। गेंदबाजी में यह दिक्कत है ना कि जो उनके कुछ प्लेयर्स है थोड़े बीमार पड़ चुके हैं, इस वजह से इस टीम को थोड़ी दिक्कत आ रही है गेंदबाजी के अंदर। लेकिन पिछले मुकाबले के अंदर जाहिद महमूद को मौका मिला तो जाहिद महमूद ने काफी अच्छा स्पिन बॉलिंग का स्पेल डाला। जरूर से फिर एक बार इस मुकाबले के अंदर वो कंटिन्यू करना चाहेंगे। ब्लेसिंग मुजाराबानी ने इस टीम को ज्वाइन कर लिया है, तो ब्लेसिंग मुजाराबानी भी काफी अच्छे तेज गेंदबाज हैं। फिर हसन अली का भी ऑप्शन है इस टीम के पास में, अनवर अली भी है, मोहम्मद नवाज भी है, तो गेंदबाजी के अंदर भी एक्सपीरियंस तो अच्छा खासा होने वाला है कराची का। ये लोग इस मुकाबले में अच्छा कर सकते हैं, कराची के लिए ओपन कर सकते हैं शान मसूद और टिम साइफर्ट। नंबर 3 पे जेम्स विंस, नंबर 4 पे शोएब मलिक, नंबर 5 पे कायरन पोलार्ड, नंबर 6 पे मोहम्मद नवाज, नंबर 7 पे इरफान खान, फिर आपके आएंगे हसन अली, अनवर अली, जाहिद महमूद और ब्लेसिंग मुजाराबानी। तो ये टीम होने वाली कराची की और ये लोग इस मुकाबले में अच्छा करना चाहेंगे। अब मैं आपसे बात करता हूं Multan Sultans के बारे में। तो मुल्तान ने अपने 6 में से 5 मुकाबले जीत लिए हैं और मेरे हिसाब से अगर वो एक और मुकाबला जीतेंगे ना तो वो कंफर्म हो जाएंगे टॉप 4 के अंदर। सबसे बढ़िया बात मुझे ये लगी है ना मुल्तान की टीम की, इन्होंने बहुत सारे बदलाव किए अपनी टीम के अंदर। मुल्तान वो टीम है जो विनिंग कॉम्बिनेशन के अंदर भी बदलाव करती है और जो प्लेयर को कम कम मौके मिलते हैं वो भी कितना अच्छा करते हैं ना कि समझ नहीं आता कि किस प्लेयर्स को टीम में रखा जाए और किस प्लेयर को टीम से बाहर निकाला जाए। पिछले मुकाबले में उस्मान खान ने क्या ही कमाल की पारी खेली, मतलब इतने मौके नहीं मिले उस्मान खान को, पर पिछले मुकाबले के अंदर वो इतना शानदार खेले।
फिर मोहम्मद रिजवान ने भी रन बनाए हैं, रीजा हेंड्रिक्स ने भी रन बनाए हैं, तैयब ताहिर ने भी रन बनाए हैं इस टीम के लिए। पिछले मुकाबले में इफ्तिखार अहमद ने फिर एक बार प्रूव कर दिया कि क्यों वो इतने कमाल के फिनिशर है। तो जितने प्लेयर्स को मौका मिला वो सब अच्छा कर रहे हैं। पिछले मुकाबले में डेविड मलान भी नहीं थे, डेविड विली भी नहीं थे, उसके बाद भी ये टीम इतना शानदार कर गई। उसामा मीर को पिछले मुकाबले में 6 विकेट मिले, मतलब T20 मुकाबले में 6 विकेट निकालना कितनी मुश्किल बात होती है। फिर लेफ्ट आर्म चाइनामैन गेंदबाज ने इनको ज्वाइन कर लिया, उसका मैं नाम भूल गया, पर वो भी काफी अच्छे विकेट टेकर थे। तो मुल्तान की तो वो टीम लग रही है, चाहे वो किसी भी प्लेयर को खिला दे वो अच्छा ही करेगा इस टीम के लिए। प्लेइंग 11 में नहीं बता सकता क्योंकि जो मुल्तान की टीम है ना, हर मुकाबले के अंदर बदलाव करती है। आप कमेंट करके बताओ कि ये मुकाबला कौन सी टीम जीतेगी। मेरे हिसाब से पलड़ा भारी तो मुल्तान का रहेगा इस मुकाबले में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को इस तरह की वीडियोस देखने के लिए। मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, और याद रखिएगा Sports नहीं तो कुछ नहीं।